तो बात ही हो रही थी कि हमने vectors words को vectors में represent करना भी सीख लिया था और उसका neural network solutions भी देख लिया था one of the neural network solutions जिसमें context की बेस्पर हम word semant Regards मालम करते हैं और उसमें हमेरे पास यह चार problems ऐसी थी जो नज़र आई थी और उनमेंसे दो काम ने कहा था कि हमें partial solutions मिल गए हैं दो के तो हम कहें कि near perfect solutions मिल गए और ये दो ऐसे हैं जिसके solutions अभी भी कुछ मौझूद हैं लेकिन हमें deal करना होगा तो अब modern solutions पे आते हैं अभी तक जो मैंने आपको चीज़ें बताई थी पिछले वाले इस session में वो 2015-16 तक ये चीज़ें develop हो चुकी थी और लोग इस पे काम तर रहे थे अब पिछले 5 साल में क्या काम हुआ है state of the art solution इस वक्क क्या मौझूद है हम उस पर आ जाते हैं तो दो major problems हैं word forms जिससे हमें solve करना है sub words पर ये मैं discuss नहीं करूँगा लेकिन कुछ algorithm से exist करते हैं जो sub words जिससे आप text दें तो वहां से वो sub words learn कर ले दें कि इसमें morphemes ये units यह होंगे कि king एक unit है kings s दूसरा unit है kingdom है तो d o m जो एना वो तीसरा unit होगा तो वो corpus को analyze करके उसमें से sub words पर डिर्ट कर देते हैं कि ये sub words होने चाहिए just ऐसे algorithm से exist करते हैं context पे हम ज़्यादा emphasis कर रहे हैं कि words को हम learn करें उनके context पर पहले भी हमने ये बात की थी लेकिन अब context को ज़्यादा importance देनी है ज़्यादा importance किस्ता से देनी है अच्छा अब हमाएं पास जो models बने language models बने language models बने language models बैसे statistical classically देखें तो statistical models होते हैं जिने language models करते हैं लेकिन neural language models भी बने जो neural network based है ELMO एक है example पर बायुक्ट है और क्योंकि ये semantics को बोरिंग सा subject बनता जा रहा था और mathematics में बहुत जादा involved हो रही थी तो कमस्कम modern दोर में कोशिश की गई है कि नाम इन models कैसे रखे जाएं जो मपिट्स के नाम पर हों तो ये embedding for language models ELMO जो बहुत मशूर है बायुक्ट वो bi-directional encoder representation for transformer ये बायुक्ट है and so on तो ये नाम ऐसे होते हैं कि वो थोड़े से catchy हो अब हम आजाते हैं कि context based models किस तरह से आते हैं किस तरह से हम बना सकते हैं for example हम keyboard में हम mobile keyboard पे ये चीज मौजूद होती है mobile के keyboard पे कि आप एक word लिखें तो वो next word खुद बखुद प्रेडिक्ट कर रहा होता है किस तरह से normally करता है वो जादातर जो हैं वो उस word देखते हैं और उस word के बाद आने वाले अगले word की most probable जो next word होता है जो most frequently उसके बाद आकर होता है वो दे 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 अच्छे यू लिखें आप सिर्फ लास्ट वाले को देखें अगर मैं आप से पूछूं या आप किसी दूसरे शक्स से पूछें कि मेरे पास एक word यू है यू के बाद अगला word ये symbol क्या होगा तो बहुत कम चांस है कि कोई किया इसके बाद question mark आ रहा होगा जड़ डोड पे चलते भी किसी शक्स से आप पूछें कि यू के बाद क्या यू लिखावा है अगला word क्या होगा most of the people कहेंगे कि आर होगा यू के बाद आ रहाता है लेकिन हमारे इस context में यू के बाद question mark आ रहा है तो एक अच्छा predictive system इवन आप अपने mobile निकाले हो उसमें यू type करके देखें तो यू के बाद क्या वो predict कर रहा है most probably our predict कर रहा होगा तो यू के बाद question mark predict करने के लिए हमें context चाहिए हम simple classification system भी बना सकते हैं ये जो orange boxes हैं ये just classification system है कोई machine learning algorithm यू जोड़ा है neural network भी हो सकता है और भी कुछ और हो सकते जिसे यू input दे यू की encoding input दे और वो किसी और word की encoding output में देगा लेकिन आगा context ना हो तो system जो है यू के जगा यू के corresponding question mark के बजाए आड predict कर रहा होगा even most of the mobile अब हम context किस तरह से embed करें context embed करने के लिए introduce करवाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा ये जो orange boxes हैं इनको भी मिलाना पड़ेगा यनि hello की इन फॉर्ण जब वो how के corresponding आड predict कर रहा है तो उसे ये भी पता होना चाहिए कि पिछला word क्या था पिछला word hello था जब वो आड के corresponding जो green वाला आ रहा है तीसरा वाला उसके corresponding you predict कर रहा है तो उसे ये भी पता होने चाहिए कि पिछले दो words hello और how थे ये ज़िए आखरी वाले you के corresponding question mark predict करने के लिए उसे ये भी पता होना चाहिए कि पिछले hello how और आड पिछला contest hello how आ रहा है तो ये contest के लिए हम ये करते हैं कि hello के corresponding neural network में गया कुछ calculation हूँ उस calculation की base पर how predict हुआ और वो जो result है ना सिब how project करने में use हुए बलकि वो आगे भी पास हुए जब how के corresponding word हमें predict करना था तो हमने how की encoding देखी encoding अभी वही जो पिछले session में हमने देख ली थी उसके इलावा पीछे जो calculation होई है वो भी information आ गई तो इन दोनों ने मिलके r predict किया अब r की corresponding predict होना है तो सिब r की encoding है प्लस पीछे से जो calculation आ रही है वो calculation जिसमें effect hello और how दोनों का है वो दोनों के दोनों information यहां आ गए और इसने r और पिछले वाली information ने मिलके u को predict किया और फिर वो जो मैंने example कही थी कि u अगर यह connected नहीं होता है तो u के corresponding most probably r ही predict हो रहा होता लेकिन अब calculation में दो चीज़ें involved हो रही है neural network की calculation में u की encoding और पीछे से यह जो पूरी encoding आ रही है के hello how r की मिलके जो encoding आ रही है इन दोनों ने मिलके इसके बाद कहा कि इसके बाद question mark most probable चीज़ है तो just आपको context आगे भीजना होता है और यह जो एक जमाने में इस्तेमाल होते थे होते हैं तो just हमें prediction के वक्त context भी देखना है एक आइडिया यह होगा है कि हम prediction कर रहे हैं उसमें context भी देखना है अच्छा prediction कर रहे हैं अभी तक तो हम semantics पर बात करें वेक्टर semantics पर बात करें था तो second last layer है वो में वो कोई ना कोई numbers represent कर रहा होगा और last layer उन numbers को मिला कर एक prediction कर रही होगी तो जो second last layer में जो number calculate हो रहे हैं वो उस word की representation है जो as a byproduct हमें मिल जाती है तो हम system को किसी classification task के लिए train करते हैं और उस classification task के byproduct के तौर पे हमें words की vector representation मिलती जाती है तो यह तो अभी classification task है कि you आएगा, r आएगा, how आएगा, या question mark आएगा लेकिन जो भी second last layer में आपके पाद representation आ रही है वो उस word की semantic representation हो जाती है as a byproduct तो classification करते हैं हम byproduct में हम word semantics learn कर लेते हैं अच्छा अभी इसका problem यह हमने देख लिया कि पिछले words देखें लेकिन क्या सिप्छले words का context चाहिए होता है या अगले word का भी context चाहिए होता है इसमें हमें लग रहा है कि पिछले word का context चाहिए अब जो अगली example है मेरी उसमें teddy space अगर मैं कहूं teddy के बाद क्या आएगा हम सब यह कहेंगे कि bears आएगा पहले sentence में सही है teddy bears are on sale दूसरे sentence में Teddy Roosevelt was a great president तो दूसरे sentence में bears नहीं आ सकता क्यों नहीं आ सकता क्योंकि उसके बाद में जो words है वो आपको context बता रहे हैं तो जो शुरू में जो system आये थे वो सिफ पिछ पिछले words काफी नहीं है आपको पिछला वर्ड और अगले वर्ड दोनों देखने चाहिए करेक्ट वर्ड को गैस करने के लिए आपको पिछली information चाहिए बलके अगली भी information चाहिए तो फिर जो system नहीं उससे ज्यादा complex हो जाएगा वर्ड एक्स टू के corresponding या वर्ड एक्स व उपर वाली लेयर में एस डैश नॉट से जो से आगे वाले words हैं उनकी बेस पे जो calculation हुई है उनके results और फिर इन दोनों results को A और A बार को मिला दिया किसी तरह से normally average कर लेते हैं यह भी एक फिर्ड है कर लें maximum value ले लें दोनों को concrete कर दें उन सब की base पर आपने यह वाइवन पेडिट कर दिया तो पिछला context और अगला context दोनों को मिला कर by-directional models लगते हैं तो बहुत सारी cases में हमें by-directional model चाहिए होते हैं कि वो previous और next context दोनों देखें अगर हमारे पर next context available हो तो simple unidirectional models होते थे उसके बाद पर by-directional models आ गये अच्छा by-directional models में अब कुल और इसमें improvement ह हो सकती है unidirectional में हमने कहा कि उसका फाइदा जो है वो यह उसका नुकसान यह था कि आगले वाले को deal नहीं हो रहा होता इसमें for example यह teddy bear वाली example देख लें कि यह पहला word teddy है फिर यह blank है जो हमें predict करना है और इसके बाद वाली सारी information है अच्छा इसमें देखें तो आपको य यह जो a और a- है इस पर सबसे जादा influences के बराबर वालों का हो रहा है यहां से a bar से जो information आ रही है वो इससे अगले वाले पे गई उससे अगले वाले पे गई तो यहां आत्याते distill हो जाएगी थोड़ी सी वो हलकी हो जाएगी तो पिछले वाले cells का जादा information का असर होता है उससे कम वालों का कम होता है जैसे अगर हम इस वाली example में रेखें कि यू पे जो सबसे जादा असर हो रहा होगा इस calculation पर वो यू का हो रहा होगा और इस आर का hello वाले information how के साथ merge हुई तो for example hello की यहां 100% information थी यहां पर आई तो hello और how जो दोनों 50-50 हो जाएंगे just layman terms में ज information 50% हो जाएगी यह और कम हो जाएगी और आगे जाएंगे तो इनकी information और कम हो जाएगी and so on तो यह मामला आश्ता आश्ता कम होता ही जाएगा तो यू तक आने में आर की information बहुत जादा होगी और hello की information बहुत कम होगी तो recurring neural networks में एक problem यह होती है कि जो context में word जितना दूर हो होती है इसके कुछ और solutions भी देखे गाए हैं लेकिन यह problem बाकी रहती है कि जो immediate neighbors होते हैं वो जादा effect करें words पर और immediate neighbors के मकाबले में जो दूर वाले neighbors होते हैं वो कम effect करें होते हैं हर problem में यह नहीं होता जैसे के बाद अगर रोजवेल्ट आ रहा है तो most important thing is president president Roosevelt है अगर word president यहां पर नहीं होता तो हम यह रोजवेल्ट यहां पर कभी भी नहीं कर रहे होते हैं तो जितना was contribute कर रहा है जितना great contribute करना उतना ही president को भी contribute करना चाहिए जो हमारे recurrent neural network वाले models है वो ऐसा नहीं करते हैं उसमें immediate neighbors का ज्यादा effect होता है तो इसका solution यह ढूंडा गया कि आप words को जैसे यह access है इस access में आई भी वो deal कर रहा है और यह आखरी word है वो भी deal कर रहा है तो हर word को हर word के साथ link कर देंगे तो जो transformers revolution आया 18 और 19 में लोगों ने transformers पर काम करना शुकिया तो transformers यह होते हैं और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें है attention क्या होता है वो मैं discuss यहां पर नहीं कर रहा लेकिन simple words में यह है कि हर word दूसरे word के साथ link होता है तो access के मुतालिक अगर मैं information पेडिट कर रहा हूं तो उसमें आई भी उतना ही आई भी से भी connected है और sentence के जो आखरी word है account है वो भी से connected है तो हर वर्ड हर वर्ड के साथ connected है अब इसमें कांटेक्स्ट में फिर नेटवर्क खुद बखुर learn कर रहा होता है कि किस तरह के वर्ड को जादा वेट देना है किस तरह के वर्ड को कम वेट कर देना है लेकिन बोगे information थोड़ी सी slow हो जाता है signal neighbor distant neighbor का वो कम हो जाता है कि हर वर्ड immediate neighbor बन जाता है हर वर्ड हर वर्ड से connected है तो transformer का simplest idea यह है नुखसान इसका यह है कि जाहरे computation जादा होगी पहले हमने एक word calculate किया फिर दूसरा word calculate किया तो उसमें computation कम है तो इसमें हर वर्ड अगर हमाई पास 15 वर्ड का sentence है तो हर वर्ड दूसरे वर्ड से connect होगा तो आप permutations देख लें कि कितने बनेंगे हर वर्ड के दूसरे वर्ड की computation से तो इसमें computation जादा चाहिए होती है GPOs हमारे पास मौझूद है इसलिए deep learning में GPOs होते हैं कि वो पहले calculation कर लेते हैं तो यह use the whole context transformer की जो सबसे मशूर मिसाल है या दो मशूर मिसालों में से एक जो है वो बर्ड है bi-directional, encoder, bi-directional है, encoder है, representation of or transformer, bi-directional इसलिए लिखा कि उन्हें word-bird बर्ड बनाना था जो मौपिट का नाम है वरना इसको all-directional भी कह सकते थे ठीक है और अब यह देख लें कि इसमें three forty million parameters होते हैं यानि जो neural network के weights हैं तो यह three forty million weights learn कर रहा होता है तो यह हमारे laptops पे और हमारे computers पे नहीं हो सकता इसके लिए बहुत heavy even simple GPUs पे भी नहीं हो सकता इस system को learn करने के लिए clusters of GPUs चाहिए cluster of GPUs चाहिए जो learn कर सकते हैं इसी लिए अब एक model यह भी चल गया है कि बड़ी Google, Facebook जैसे बड़े organizations यह learning करके हमें दे देती हैं और हम use करते हैं इस तरह के model from scratch बनाना बहुत मुश्किल है सिर्फ यह जो जाइंट्स टेक्निकल जाइंट्स हैं वही यह काम कर सकते हैं हम इनको फिर क्या करते हैं उसको हम इनकी fine tuning कर सकते हैं वह fine tuning एक अलएदा टॉपिक है इस तो by national inco-der representation for transformer बाइट है जी पीटी generated pre-trained transformer है यह जो है ना वह next word generate करता है थो मेरा पूरा context मौझूद हो तो हम हर वर्ट को दूसरे वर्ट से और डील कर सकते हैं अगर पास next word generation करना है तो जाहरे पिछले वर्ट सी कनेक्ट हो रहे हुए EN से E1 और E2 connect हो गए E1 से E2 और EN नहीं हो रहे क्योंकि पहले ये वर्ड आया हेलो ने how predict किया how ने art predict किया r ने you predict किया तो इसमें पिछले सारे वर्ड directly connected है लेकिन आगे वाला वर्ड पिछले वर्ड से connect नहीं होता क्योंकि वो prediction कर रही चुका है टेक्स generate करने के लिए GPT यूज होता है अच्छा अब हम बर्ड से क्या learn कर सकते हैं यह हमने यह सारी चीज़ें क्यों पर देखी जिस्ता से मैंने कहा था कि यह byproduct हम use कर रहे होते हैं यानि वो तो किसी classification task के लिए इस्तेमाल हुआ लेकिन हम ने for example पर एक sentence दिया start में CLS token है यानि यह start symbol है फिर token 1, token 2, token 3, token 4 और token इसलिए लिखते हैं कि सब वर्ड वाली बात की जो हो सकता है कि embedding जो है ना embed एक word हो और ing दूसरा word हो तो सब वर्ड में यह distribute कर देता है तो token 1 के corresponding हमारे पास एक representation आगे token 2 के corresponding multiple layers है थी यह representation आगे तो यह word की semantics हमें चाहिए तो हमें वो यहां से मिल जाएगी यह पहला word अगर word embedding ही लिखावा है तो word का result यह आगया embedding का result यह आगया तो word embedding हमें यहां से मिल जाती है कि हर word के corresponding यहर token के corresponding के output हो रहा है आखरी layer में अगर पूरे document की embedding चाहिए हमें तो यह पहला वाला जो start symbol था वो एक तरह से बाकि सारे word से connected है तो यह start symbol पे हमें पूरे document की representation कीए इस पूरे document semantically क्या बता रही है document एक sentence भी हो सकता है document एक पूरी document भी हो सकती है bird की कोई limit है 512 है I think 512 tokens तो यह वक्त में यह 512 tokens कर सकता है तो वो पूरे 512 token semantically क्या represent कर रहे हैं तो वो representation यह जो पहला वाला column है इस पे आ जाती है तो वो हम पूरे document वो पूरे sentence को represent करना हो तो यह चीज़ हमारे पास मौजूद है और अगर individual words की semantics देखनी है तो आपके पास यह चीज़ मौजूद है अच्छा तो यह अब हमें उस problem को solve कर देगा जो मैंने mouse वाली example कही थी कि एक word की multiple senses हो तो क्या करें तो हमने बहुत सारे sentences ले लिए और जिसमें word mouse use हो रहा है और उनकी उनको इस से pass किया और जहां mouse for example token two mouse था तो वह जो output आया उस output वेक्टर हमने pick कर लिया फिर एक और sentence लिए जिसमें word mouse आ रहा था उसमें token number five पर आ रहा था उसका जो output वेक्टर था वो pick कर लिया उन वेक्टर्स को फिर हमने यहां पर draw किया तो हम यह देख सकते हैं कि जो orange circle वाले यह animal mouse को represent कर रहें चूड़े को represent कर रहें अगर हमाई पास पहले से examples के वो मौजूद थी और blue वाले जो है ना वो mouse computer mouse को represent कर रहें तो वो जब यह mouse आ रहा होगा तो eat का जिकर आ रहा होगा cheese का जिकर आ रहा होगा cat का जिकर आ रहा होगा जब computer mouse की बात हो रही होगी तो click का जिकर आ रहा होगा computer का जिकर आ रहा होगा तो इनकी embedding थोड़ी से मुक्तलिफ है और orange वालों की जो animal mouse की embedding मुक्तलिफ है तो हम contest wise भी देख सकते हैं कि कौन से mouse की बात हो रही है तो ये context को ज़्यादा deal कर रहा होता है तो हम contest लाइस्ट इंबेडिंग ये अलमों से लिए गई है लेकिन बाट से भी हम ले सकते हैं कि वो उस context में उस word की meaning में कुछ ना कुछ और भी add कर देता है कि context context को add कर देता है ये बहतर solution है वर्ट टूवेक से वर्ट टूवेक जल्दी आपको डिदर देगा कि ये थोड़ा सा heavy है heavy दे देगा लेकि इसमें भी जैसे मैंने कहा कि हमें में बने बनाए systems मौचूद हैं तो जैस्ट मैंने ये दो ऐसी वैब पे सर्च किया था और दो अच्छे blogs हैं जो मैंने share कर दी हैं इसमें आपको कोड मिल जाएगा four sentence embedding techniques अब ये है कि बर्ट एक example है इसी तरह से facebook ने अपने systems बनाए हुए हैं और बहुत सारे लोग ने बहुत सारी चीज़ें train की गी हैं तो आपको sentence embedding के multiple solutions पर जाएंगे तो इसमें आप दो में देख लीजेगा कि आगर आपके पास वही जो पहला सवाल था हमारा के क्यूरी आ गई चेयर शॉप इन कराची वो पास करें और उस वो पूरा का पूरा एक वेक्टर की फॉर्म में उसका result एक वेक्टर की फॉर्म में आ जाएगा तो different libraries मौझूद हैं जो इस्टॉल करके आप डिल कर सकते हैं इसी तरह से यहां पर भी इसमें भी कोई बर्ट से आप किस तरह से text similarity मालूम कर सकते हैं यह आप यह चीज़ें देख सकते हैं तो यह एक और result आगया हमारे पास तो अब text encoding में आपको यह result मिल गए एक काम और भी कीज़ेगा कि यह तो सिर्फ चार हैं जो मैंने just for examples कहा है आपको इससे इलावा भी और बहुत सारी examples मिल सकती हैं उन एक्जाम यानि बर्ट है पिर एक m-bird है एंबर्ट जो है न वह multilingual bird है जो जिसमें अभी हम कह रहे हैं कि English Wikipedia डाला से उन्हों ने learn करवा दिया context English Wikipedia उर्दू Wikipedia Hindi Wikipedia अर्भी Wikipedia चाइनीज Wikipedia बहुत सारी जवानों कि Wikipedia बनाया और एक single model ऐसा बनाया जो इन सबकी embeddings को इसने learn किया वा है तो multiple languages के लिए भी मौजूद है फिर आपको French specific models मिल जाएंगे German specific models मिल जाएंगे and so on तो ये भी language models BERT की कितनी types होती है transformers की कितनी types होती है वो देख ले एक चीज़ जो इसमें रह गई है एक अच्छी website है Hugging Face तो Hugging Face आखिर में मैं कहीं type कर दूँगा तो उस पे आपको ये dozens ये सेक्रों की तादार में आपको मिल जाएंगे models कि कौन सा आपको use करना है वो just use करने और इनको train करना हम लोगों के लिए possible नहीं है ये जो बड़े giants है Microsoft Facebook या open AI यही train कर सकते हैं क्योंकि इसकी training के लिए बहुत जादा energy चाहिए होती है और बहुत जाए डिवाइसे चाहिए होते हैं हम इन्हें fine tune कर सकते हैं जो इसका topic नहीं है कि अपने domain के लिए उसे fine tune कर दें तो आप एक model लें और उसे अपने domain के लिए fine tune किया जा सकता है अच्छा यह पार्ट टू भी तक्रीबर मतम हो गया और यह लास्ट पार्ट है तो जस्ट मैं क्यूंकि इस पार्ट में कर रहा हूं मैं डिस्कनेक्ट होके वितिन वितिन सेकिंड्स दुबारा से कनेक्ट हो जाओंगा